नमस्कार दोस्तों, Amsingh Fondness YouTube channel पे आप लोगों का स्वागत है। आज तारीख है 11 सितंबर 2020। आज से ठीक एक महीना बाद यानी कि 11 अक्टूबर 2020 को BiharSiMains एग्जामिनेशन होंगे और उसके एक सप्ताह बाद यानी कि 18 अक्टूबर 2020 को फर्स्ट BsscInterMains एग्जामिनेशन प्रस्तावित है। तो दोनों एग्जामिनेशन के दृष्टिकोण से काउंटडाउन शुरू हो चुका है। The countdown है जस्ट बिगन। अभी आपके पास समय नहीं है तो आज कैजुअली बस यूँ ही बात करने वाले हैं जो आपकी तैयारी चल रही है, कहाँ पे वीक पॉइंट रह गया है, किन किन पोर्शन को सुधार करना है, रिवीजन कैसा चल रहा है, प्रैक्टिस सेट मार रहे हैं तो कितने स्कोर है, कितना स्कोर आपको और अपलिफ्ट करना पड़ेगा और हिंदी की तैयारी कैसे करनी है। क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट ने कमेंट किया था कि सर बताइए कि हिंदी की तैयारी कैसे करनी है, कौन सा सेट बनाना है, किन किन टॉपिक्स को पढ़ना है। तो हर एक चीज़ हम लोग बात करेंगे डिटेल में, क्योंकि अभी आपके द्वारा लिया गया हर एक कदम बहुत ही महत्वपूर्ण हो जाता है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। जैसा कि आप लोग अभी सब लोग पूरे जोश के साथ, पूरे शक्ति के साथ और पूरे तल्लीनता के साथ इस एग्जामिनेशन के जो दो एग्जामिनेशन है उसके तैयारी में लगे हुए हैं। कई सारे स्टूडेंट का फीडबैक भी आ रहा है। कई सारे स्टूडेंट बोल रहे हैं कि सर मैं प्रैक्टिस सेट कर रहा हूँ, तो कोई बोल रहा है 96 आ रहा है, कोई बोल रहा है 118 आ रहा है, 118, कोई 124, कोई 110 के आसपास भी बता रहे हैं। तो देखिए, मैं एक ही बात कहना चाहूँगा, प्रैक्टिस सेट का मतलब ये नहीं होता है कि उसके क्वेश्चन हूबहू आपको एग्जामिनेशन में पूछेंगे, बिल्कुल नहीं। और ये सब बात आप भी जानते हैं, बस आपको एक्यूरेसी का टेस्ट करता है और टाइम मैनेजमेंट, ये दोनों चीज़ें होती हैं। लेकिन हाँ, प्रत्येक प्रैक्टिस सेट आप बनाते हैं, प्रैक्टिस सेट में आपको कुछ ना कुछ नए क्वेश्चंस होते हैं, तो आपका जो रेंज है क्वेश्चन को ग्रिप करने का वो बढ़ जाता है। तो इसका मतलब है कि प्रोबेबिलिटी ज़्यादा बढ़ जाती है कि आप एग्जामिनेशन में और अच्छे क्वेश्चंस को, ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस को सॉल्व करें। अब बात स्कोर की करते हैं, तो यदि आप 100 के बिलो हैं तो निश्चित रूप से आपको मेहनत करने की जरूरत है। इसका ये मतलब नहीं है कि आप ज़्यादा से ज़्यादा सिर्फ प्रैक्टिस सेट ही बनाएं, दिन में एटलीस्ट एक या दो भी आप बना सकते हैं। ज़्यादा से ज़्यादा आपको काम क्या करना है, वो रिवीजन पर काम करना है। आप रिवीजन जितना ज़्यादा कीजिएगा, कोई आपका बेस बुक होगा या इससे पहले आप कहीं पर आप पढ़े होंगे, ठीक है, आप जितना से जितना अपने सिलेबस को रिवाइज कीजिएगा, उसको गेन कीजिएगा, आपका परफॉर्मेंस यहाँ पे प्रैक्टिस सेट में उभार आएगा। ये एक कॉमन सा फंडा है, ठीक है ना। आप प्रैक्टिस सेट पे प्रैक्टिस सेट मार रहे हैं, ठीक है, ये अच्छी बात है, वो आपके एक्यूरेसी और टाइम मैनेजमेंट को ही इम्प्रूव करेगा और थोड़ा बहुत आपके क्वेश्चंस के लेवल को ही बढ़ाएगा, क्योंकि प्रत्येक प्रैक्टिस सेट में कुछ ना कुछ नए क्वेश्चंस होते हैं। लेकिन यदि आप समग्र तैयारी चाहते हैं तो आपको पहले अपने जो रिविजन्स हैं, जो भी आपका बेस बुक है, उससे तो आपको हर हाल में करना ही होगा, वो आपका अभी मेन है, और तब जाके आपका प्रैक्टिस सेट में जो यहाँ पे बूस्ट होगा, आपका इंक्रीज होगा। तो क्या होगा ना कि बहुत सारे बच्चे ये भी बोल रहे थे कि सर मेरा पहले एक दो प्रैक्टिस सेट में या तीन प्रैक्टिस सेट में बहुत कम नंबर आए थे तो मैं थोड़ा सा डिमोरलाइज हो गया हूँ। हाँ, यदि लगातार आपके प्रैक्टिस सेट में कम नंबर आएंगे तो आप निश्चित रूप से आपको डिमोरलाइज होगा। तो इसीलिए ज़रूरी है कि आप पहले उधर जो आपका बेसिक काम है, रिवीजन वाला या फिर आपका जो गेनिंग वाला है, जो बेस बुक है उसको पढ़ने वाला, वो आप जब कर लीजिएगा तो यहाँ पे आपको धीरे धीरे मार्क्स बढ़ेंगे। और ये मार्क्स जब आपको बढ़ेंगे ना तो सडनली आपके तैयारी को एक बूस्ट दे देंगे, आपके अंदर एक नई तरह की ऊर्जा को भर देंगे। आप यदि आप यदि बीएसएससी की मैं बात करूँ, यदि बीएसएससी का सेट आप बना रहे हैं, आपको डेढ़ सौ में एक सौ बीस आ रहा है कि एक सौ चौबीस आ रहा है, एक सौ अठारह आ रहा है, इसका मतलब है कि आपका खुद ब खुद ऑटोमेटिकली आपका पढ़ने का जो मोशन है, जो मोटो है, जो रिदम है वो बढ़ जाएगा। और उसी में आपको सत्तर पचहत्तर लगातार आ रहे हैं तो आपके परफॉर्मेंस घट जाएंगे। तो ये चीज़ हमेशा ध्यान रखिए कि इन चीज़ों को नहीं होने देना है, ठीक है ना। तो इसके लिए आपको मेहनत हर हाल में ज़्यादा से ज़्यादा करना पड़ेगा। यदि आप BiharSiMains की बात करें तो 80 के आसपास आप जा रहे हैं तो उसका मतलब बहुत अच्छा जा रहे हैं, ठीक है ना। तो उसके लिए भी आपको सेम चीज़ें अप्लाई करता है कि आपको बेसिक्स वहाँ पे बनाने हैं और प्रैक्टिस सेट्स दिन में एक या दो आपको मारने हैं, एक तो हर हाल में आपको मारने हैं। अब बात करते हैं हिंदी की। हिंदी की क्या बात है, तो देखिए हिंदी के लिए आपको कहीं से ज़्यादा एक्स्ट्रा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है ना, क्योंकि हिंदी के लिए ज़्यादा वक्त नहीं बर्बाद करना है, बस सेलेक्टिव वहाँ पे पढ़ना है, सिर्फ वहाँ पे क्वालिफाइंग है और वो समय बच जाए तो उसको आपको जीएसजी के मैथ रीजनिंग करंट हर एक एग्जामिनेशन का जो सिलेबस है उस पर आपको वेस्ट करना है। देखिए हिंदी आपको ना सिर्फ BiharSiMains फर्स्ट पेपर है बल्कि आपको BsscInterMains भी है। तो इसमें कुछ महत्वपूर्ण टॉपिक जो आपको बस कर लेने हैं और बाकी आपको प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस बनाने हैं। तो इसमें आपको पहला समास कर लेना है, इससे आपको चार से पाँच क्वेश्चन आ जाएंगे। दोनों एग्जामिनेशन के लिए बात कर रहा हूँ, BiharSiMains की बात कर रहा हूँ और आपको फर्स्ट BsscInterMains दोनों की बात कर रहा हूँ। आपको समास पहले कर लेना है, ठीक है ना। एक घंटा लगेगा। आप यूट्यूब पर बहुत सारे वीडियोज़ होंगे समास को, उसको देख सकते हैं, एक या डेढ़ घंटा का होगा, ठीक है। या फिर आपके पास बुक अवेलेबल तो वहाँ से आप लोग पढ़ लीजिए। उसके बाद अनुलोम विलोम तो प्रैक्टिस करने की चीज़ है, विपरार्थक सब प्रैक्टिस करने की चीज़ है। इन तीनों को करने के बाद आपको पर्यायवाची शब्द कर लेना है, ठीक है ना। इन चीज़ों को कर लेना है, बस एक बार देख लेना है। और प्रीवियस ईयर जो भी क्वेश्चंस पूछे हैं, चाहे BiharSiMains की बात की जा रही है या BsscInterMains की बात की जाए, की, की जाए या फिर बीपीएससी की बात की जाए, जहाँ पे हिंदी जनरल पेपर पूछा है उस सबको बना लीजिए। ये मत देखिए कि ये BiharSiMains का है तो मैं बीएसएससी वाला नहीं बनाऊँ, बिहार एसआई वाले कैंडिडेट ये ना सोचे कि ये बीएसएससी का है तो मैं नहीं बनाऊँ। हिंदी के लिए आप प्रत्येक प्रीवियस को देख लीजिए। और जो मैं दो चार टॉपिक बताया है कि आपको समास, विपरार्थक, पर्यायवाची, अनुलोम विलोम, इन चीज़ों को करना है। और एक और महत्वपूर्ण है बुक्स और राइटर। बुक्स और राइटर एक ऐसे चीज़ है जो आपको बिहार एसआई में तो पिछला बार का जो ट्रेंड है उसमें करीब आठ से दस क्वेश्चंस पूछेंगे बुक और राइटर में हिंदी से, ठीक है ना, हिंदी के महत्वपूर्ण रचनाकार और लेखनी के संबंध में। और आपको BsscInterMains में भी आपको पाँच से सात क्वेश्चंस पूछेंगे। तो इन चीज़ों को बस कर लेना है और एक्स्ट्रा कहीं नहीं जाना है। ये समय बचाना है, जो आप हिंदी में एक्स्ट्रा समय दीजिएगा उसको बचाना है। और आपको जो आपके मेन है जीएसजी के और मैथ रीजनिंग उस पर इन्वेस्ट करना है। तो ये महत्वपूर्ण चीज़ है हिंदी की तैयारी के लेकर। अब महत्वपूर्ण है कि आपके जो स्कोर्स है, मैं बार बार ये कह रहा हूँ कि 120 प्लस स्कोर अभी से कीजिए आप, क्यों वो सेफ है, उसका रीजन है मेरिट में आने को लेकर। बीएसएससी की मैं बात कर रहा हूँ। बीएसएससी में क्या हुआ था ना कि जो सेकेंड सीजीएल जो मेंस था उसमें मेरिट में आने के लिए लगभग 130 के आसपास आना पड़ा था। तो हालांकि वहाँ पे मैं सी जी एल की बात कर रहा हूँ, तो वहाँ पे मैं ये बात कर रहा हूँ कि वहाँ पे सीट थोड़ी सी कम थी, लेकिन इस बार सीट बहुत ज़्यादा है तो कंपटीशन भी काफ़ी टफ है। तो यदि आप 120 के आसपास जा रहे हैं, 110 के बाद आप जा रहे हैं तो आपकी तैयारी बहुत अच्छी जा रही है। अब उसको धीरे धीरे ले जाना है 120 के आसपास तक, ठीक है ना। और एक एक चीज़ और मैं बता दूं, आप यहाँ पे जो भी सेट बनाते हैं तो एग्जामिनेशन में क्वेश्चन आएंगे अमूमन वो बहुत ही स्टैंडर्ड वे में सेट किए जाते हैं, इजी, मॉडरेट और हार्ड, ठीक है ना। तो यहाँ से आपको निश्चित रूप से पाँच से दस क्वेश्चन से आप निश्चित रूप वहाँ पर ज़्यादा बनाइएगा। ये एक फैक्ट है, ये एक प्रूवन फैक्ट है, ठीक है ना। मान लीजिए यहाँ पे आप यदि सत्तर क्वेश्चन सही कर दे तो निश्चित रूप से वहाँ पर अस्सी क्वेश्चन तक आप सही करेंगे। हालांकि एक फैक्ट और है कि आपका क्वेश्चन का लेवल कितना रहता है, तो वहाँ पे थोड़ा सा ये आंकड़ा चेंज कर सकता है, लेकिन अमूमन जो एक फैक्ट होता है कि आप यहाँ पे जितना प्रैक्टिस करते हैं वहाँ एग्जामिनेशन हॉल में उससे पाँच से दस क्वेश्चन आपको ईजी मिलते हैं करने को, तो ये एक फैक्ट होता है। तो आपको हिंदी की तैयारी की बात हो गई, आपको रिवीजन की बात हो गई, आपको प्रैक्टिस की बात हो गई, आपको स्कोर्स कितने बढ़ाने हैं ये बहुत महत्वपूर्ण चीज़ हो गया है। एक छोटा सा मैसेज है, सोशल साइट्स की जहाँ तक बात की जा रही है तो सोशल साइट्स तो आपको दूर रहना ही है, जो बेसिक चीज़ है उसी का इस्तेमाल करना है। और मुझे खुशी है कि मेरे बातों का बहुत सारे स्टूडेंट पर असर पड़ा है, ठीक है ना। अभी कुछ जो हैं ख़ास लोग हैं वो भी अभी देख रहा हूँ कि फ़ोन से, सोशल मीडिया साइट से बिल्कुल दूर है। तो कभी उनको मैं कॉल करता हूँ तो वो उनका जवाब नहीं आ पाता है। अंतोगत्वा मैं यही सोचता हूँ कि चलो वो एक अच्छे काम में लगे हुए हैं, तो यही मैसेज मैं इस वीडियो के थ्रू से भी उन्हें भी देना चाहता हूँ और बाकी लोगों को भी देना चाहता हूँ कि आप अभी जिस लक्ष्य पर हैं उसको अचीव कीजिए, यही महत्वपूर्ण, हाँ जो महत्वपूर्ण चीज़ है उसको ज़रूर आप अटेंड कीजिए। तो ये है आपका एक बेसिक जिसको आप लोग कर रहे हैं, नहीं कर रहे हैं तो निश्चित रूप से कीजिए। सफलता अर्जित करने के लिए मेहनत तो करना होगा और उसके अलावा आपको फ़िलहाल कुछ नहीं सोचना है। अपने मोरल को हमेशा हाई रखें, अपने आप में भरोसा जरूर करें। अपने आप में भरोसा करने के साथ साथ यदि आप जिस भगवान में भी मानते हैं, ऊपर वाले में जिस शक्ति को मानते हैं उस पर भी भरोसा रखें और मेहनत करते जाएं तो निश्चित रूप से आपको सफलता मिलेगी। खुश रहने की कोशिश करें, इस पूरे जर्नी को एक उत्सव के रूप में मनाएं, ठीक है ना। यदि हम इसे उत्सव के रूप में मनाएंगे तो हमारा इसका फल भी बहुत ही शानदार मिलेगा। तो आज के वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक जरूर करें, साथ साथ चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं किसी और दिन किसी और वीडियो में। Thank you very much for watching this video.
Subscribe करें हमारे चैनल Amsingh Fondness को और बेल आइकन को प्रेस करने के बाद नोटिफिकेशन को ऑन कर लें कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी एवं संबंधित सभी जानकारी सबसे पहले पाने के लिए।